जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों 2022 में राहु ग्रह बहुत सारे ऐसी राशियां हैं जिनका किस्मत बदलने वाले हैं, भाग्य बदलने वाले हैं, बेशुमार धन और दौलत देंगे राहु 2022 में आप सभी को। तो आइए जानते हैं कौन-कौन से राशि वाले को राहु अपार धन देने वाले हैं 2022 में। तो इसके लिए आप हमारे साथ video में अंत तक बने रहें और संपूर्ण video का लाभ उठावें। video पसंद आता है तो video को लाइक करें, प्रतिक्रिया में जय माता दी अवश्य लिखें। आइए video शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे ज्योतिष शास्त्र में राहु को एक पाप ग्रह माना जाता है। कहा जाता है कि राहु के प्रभाव में आने वाली राशियां और जातक परेशान रहता है, लेकिन यह बहुत कम लोग जानते हैं कि राहु ग्रह जब देने पर आ जाते हैं तो अपार छप्पड़फाड़ धन देते हैं और जिस पर राहु प्रसन्न हो जाए उनकी जिंदगी तो संवर जाती है, उनकी जिंदगी राजा की तरह बन जाती है। राहु को एक राशि से दूसरे राशि में गोचर करने में करीब डेढ़ साल का समय लगता है। 12 अप्रैल 2022 को राहु वृषभ राशि से मेष राशि में गोचर करेंगे। इस गोचर का कुछ राशि वालों पर शुभ प्रभाव पड़ेगा तो कुछ राशि वालों पर अशुभ प्रभाव पड़ेगा। आज के video में मैं आपको बताने वाली हूँ कौन-कौन से राशि वालों के लिए राहु का यह गोचर शुभ फल लेकर आ रहा है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के लिए राशि का गोचर अच्छा रहेगा। इस अवधि में आप कुछ नया करने की सोचेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में अपार सफलता मिलने के योग बनेंगे। विदेश में नौकरी कर रहे जातकों के लिए अच्छा लाभ प्राप्त होने की आसार है। इस दौरान आपको अपना सपना पूरा करने के लिए कई मौके मिल सकते हैं। व्यापारियों के लिए ये गोचर शुभ साबित होगा। अगली भाग्यशाली राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को अचानक से लाभ प्राप्त होने के आसार रहेंगे। जो जातक नौकरी पेशा से जुड़े हुए हैं उनके वेतन में वृद्धि हो सकती है। आमदनी अच्छी करने के लिए इस साल कई मौके प्राप्त होंगे। जो जातक व्यापार कर रहे हैं उनके लिए गोचर खास तौर पर लाभप्रद साबित होगा। कमाई के स्रोतों में वृद्धि होगी। इस गोचर के दौरान अच्छा आर्थिक लाभ भी मिलेगा। निवेश के लिए भी यह समय आपके लिए अच्छा है। इसके बाद जो भाग्यशाली राशि है वो राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए भी ये गोचर शुभ दिखाई दे रहा है। नए दोस्त बनेंगे जिनसे लाभ मिलने के आसार हैं। निवेश से अच्छा लाभ प्राप्त करने की उम्मीद है। अपने रुचि के काम करने से आपको फायदा मिलेगा। नौकरी बदलने की योजना बना रहे हैं तो ये अवधि आपके लिए अनुकूल रहने वाली है। इस दौरान आपको अपनी योग्यता दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। समाज में आपकी अलग-अलग पहचान बनेगी।
अगली भाग्यशाली राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए भी यह गोचर शुभ साबित होगा। इस अवधि में आप अनधिकृत स्रोतों से किसी प्रकार का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। व्यवसाय को आगे बढ़ाने की दिशा में बेहतर योजना बना सकेंगे। यात्रा से धन लाभ होने की संभावना है। आय में बढ़ोतरी होगी और पद में पदोन्नति होने की संभावना है। तो दोस्तों, पूरा विश्वास है आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, प्रतिक्रिया में जय माता दी अवश्य लिखें। धन्यवाद, जय माता दी।